साइट खबरों के लिए सब्सक्राइब करें फ्लेम मीडिया और इसके बाद बैल आइकन गो प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको मिलें एक्स्क्लूसिव खबरें राज कुंद्रा पर अब सिर्फ अश्लील कंटेंड बनाने का ही आरोप नहीं है बलकि कई और संसनी खेज आरोप लग रहे हैं हाल ही में सागरी कशोना शरलीन चोपडा जोयार आठोड जैसी कई मॉडल सामने आई थी और उन्होंने राज कुंद्रा की पूरी पोल पट्टी खोल कर रख दी थी जिसके बल पर राज कुंद्रा गरफतार कर दिये गए और जेल भेज दिये गए मगर अब एक और एक्ट्रेस सामने आई है जिन्होंने राज कुंद्रा की पूरी कुंडली को खोल कर रख दिया है राज कुंद्रा कितनी घटिया हरकत कर सकता है और उस एक्ट्रेस के साथ बंद कमरे में जो जो किया गया वो सब इस एक्ट्रेस ने आप खुल कर बता दिय तो इस एक्ट्रेस के संसनी खेज खुलासे के बाद माना जा रहा है कि राज कुंद्रा को ता ओम्रु जेल में ही रहना पड़ सकता है। और राज कुंद्रा का अब तक का सबसे गंदा राज खोल कर रख दिया है। वहीं अब एक मशूर एक्ट्रेस ने भी राज कुंद्रा के खिलाफ अपना मूँ खोल दिया है। राज कुंद्रा पर अब तक का सबसे संगीन आरोप लगा दिया है। तो रिपोर्ट्स की माने तो 14 अपरेल 2021 को मुंबई के जुहू पूलिस स्टेशन में राज कुंद्रा के खिलाफ एक कंप्लेंट दरज करवाई गई थी। जिसमें एक्ट्रेस के साथ शारीरिक रूप से प्रतारना का गंभीर आरोप लगाया गया था। वो भरे कॉल आने लगे और एक्ट्रेस को डराया गया कि अगर उसने कंप्लेंट वापस नहीं ली तो उसे जान से मार दिया जाएगा। 14 अप्रेल 2021 को हुई कम्प्लेंट के बाद एक्ट्रेस को जान से मारने की धमकी के साथ ही परिवार को खत्म करने की धमकी भी मिल रही थी जिससे एक्ट्रेस पूरी तरह घबरा गई और उन्होंने दबाव में आकर कम्प्लेंट को वापस ले लिया मगर अब बीजेबी विधायक राम कदम ने इस मामले को एक बार फिर से उठा दिया है वो ही राम कदम जिनोंने राजकुंद्रा के खिलाफ तीन हजार करोड के घोटाली का मामला उठाया था उन्हीं राम कदम ने एक्ट्रेस दे हुई शारिरिक प्रतार नागा भी खुला सकिया है राम कदम ने बताया कि 14 अप्रेल 2021 को एक्ट्रेस ने जुहू पुलिस स्टेशन में राजकुंद्रा के खिलाफ F.I.R. करवाई थी मगर ये F.I.R. आगे नहीं बढ़ पाई क्योंकि एक्ट्रेस से कंप्लेंट को वापस लेने के लिए दबाव डाला गया था हाला कि खुद एक्ट्रेस तो सामने नहीं आई और कौन एक्ट्रेस है ये बताया नहीं जा सकता मगर रामकदम ने एक्ट्रेस के बिहाफ पर इन सब बातों का खुला सकिया है विधायक रामकदम ने एक्ट्रेस को सपोर्ट करते हुए कहा कि आखिर क्यों राजकुंद्रा ने दबाव बनाया आखिर क्यों इतनी बड़ी कंप्लेंट आगे नहीं बढ़ पाई और राजकुंद्रा पर उस वक्ट एक्ट्रेस क्यों नहीं लिया गया इन सब बातों को लेकर रामकदम ने सवाल उठाये हैं यही नहीं विधायक ने तो एलान भी किया है कि अगर तीन दिन के अंदर आरोपी के खिलाव सक्त एक्षन नहीं लिया गया तो वो मुंबई पुलिस कमिशनर और ग्रहम अंत्राले तक खुद इस मामले कोल लेकर जाएंगे बीजेबी विधायक ने इस मुद्दे पर महरास्ट्र सरकार को भी घेरा और कहा कि मुंबई में एक्ट्रिस के साथ इतनी बड़ी नाइनसाफी होती रही और सरकार ने कोई एक्षन नहीं लिया अब कानून के जानकारों की माने तो अगर एक्ट्रिस के द्वारा लगाए गए आरोब सही साबित होते हैं तो राजकुंद्रा को आज इवन कारावास तकी सजा का सामना करना पड़ सकता है यानि राजकुंद्रा को ता उम्र जेल में रहना पड़ सकता है तो आपका इस स बीजेपी के विधायक और बीजेपी के प्रवक्ता सामने आये हैं। आरोप लगाया कि राज कुंद्रा ने इस गेम के प्रचार के लिए एक्ट्रस शिल्पा शेटी के नाम और तस्वीरों का भी इस्तमाल किया था। बीजेपी विधायक का कहना है कि राज कुंद्रा की वियान इंडरस्टी के नाम पर कंपनी है जिसमें वो डाइरेक्टर हैं। रूसी वियान कंपनी का जी ओडी यानि की गेम ओफ डॉट्स नाम का एक उनलाइन गेम है। इसे एक लीगल उनलाइन गेम बताया गया। वियान कंपनी के लेटर हैड पर शिलपा शेटी की तस्वीर का प्रमोशन के लिए इस्तमाल किया गया। गेम की डिस्ट्रिबिशन की बात कर लोगों को बहकाया गया और उनसे पूरी तरह पैसे लूटे गये। रामकदम ने आगे बताया कि लोग भी राजकुंद्रा और शिलपा शेटी की बातों में आगे। शिलपा शेटी का नाम और चेहरा देख कर लोग बहक गये और लोगों ने बिना सोचे समझे अपनी जमा पूजी लगा दी। विधायक ने सवाल उठाया कि इस तरह ठकने का अधिकार राजकुंद्रा को किस ने दिया और अब हम राजकुंद्रा के खिलाफ कोड़ा कदम उठाएंगे। आगे जो बात विधायक रामकदम ने बताई है वो और भी हैरान करने वाली है। बीजेभी विधायक ने आगे कहा इस मामले के पीड़त जब भी पैसे मांगने राजकुंद्रा के आफिस पहुँचे तो उन्हें बाउंसर्स के जर्ये पिटवाया गया उनके साथ मार पीट तक की गई। बीजेटी के घर में एक और तूफान आ गया क्योंकि कदम अब सभी पीड़ितों के साथ जाकर राजकुंद्रा के खिलाफ गंभीर कदम उठाने की बात कर रहे हैं।